हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पर। आज की हमारी रेसिपी है Soya Badi ka pulao. हमने इसे कैसे तैयार किया है आइए देख लेते हैं। चावल तीन से चार बार धो लिए हैं और पानी डालकर आधा घंटे के लिए सोक करने के लिए छोड़ देंगे ढक्कन ढककर। तब तक हम आगे की प्रोसेस कर लेते हैं। यहाँ पर हमने एक बाउल लिया है, इसमें एक कटोरी Soya Badi ऐड करेंगे। Soya Badi को गर्म पानी में फुला कर रखेंगे लगभग 10 से 15 मिनट के लिए। आप चाहें तो गर्म पानी में Soya Badi उबाल सकते हैं या इस तरह से गर्म पानी में डालकर रख सकते हैं Soya Badi. थोड़ी देर गर्म पानी में सोक करना ज़रूरी है ताकि Soya Badi का कसैलापन निकल जाए। कुछ इंग्रेडिएंट्स लेंगे: हरी मिर्च, नींबू, प्याज, लाल मिर्च, धनिया पाउडर, गरम मसाला, चाट मसाला, कस्तूरी मेथी और गाजर। कुछ खड़े गरम मसाले लेंगे जैसा कि आप देख सकते हैं। बारीक कटी हुई शिमला मिर्च लेंगे, लहसुन, अदरक और काजू के कुछ टुकड़े। यहाँ पर हमने एक मिक्सी का जार लिया है, इसमें ऐड करेंगे लहसुन, अदरक और काजू के पीसेस। एक स्मूथ पेस्ट बनाकर तैयार कर लेंगे इस तरह से। गर्म पानी में जो Soya Badi सोक करने के लिए रखी थी उनका पानी हटा देंगे। Soya Badi में ऐड करेंगे दो चम्मच ऑयल। अदरक लहसुन का पेस्ट जो हमने तैयार किया है उसको ऐड करेंगे। लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, चाट मसाला, गरम मसाला, कस्तूरी मेथी, सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। नींबू का रस ऐड करेंगे छानकर। लगभग आधा चम्मच या स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे और अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। इस तरह से हमने Soya Badi मसालों के साथ मैरिनेट करके रख दी हैं और 10 से 15 मिनट के लिए ढककर छोड़ देंगे। चावल भी अच्छी तरह से भीग चुके हैं। इनको गर्म पानी में ऐड करेंगे। थोड़ा सा ऑयल, नींबू का रस और नमक डालकर चार पांच लौंग ऐड करेंगे और पकने के लिए छोड़ देंगे। पक जाने पर छन्नी में छान लेंगे। यहाँ पर हमने ऑयल गरम कर लिया है। ऑयल में ऐड करेंगे खड़े गरम मसाले। साथ में ऐड करेंगे तीन से चार बारीक कटी हुई हरी मिर्च, बारीक कटी हुई प्याज ऐड करेंगे। अच्छी तरह से सभी चीज़ों को फ्राई कर लेंगे। प्याज को हम हल्का सा कलर चेंज हो जाने तक फ्राई करेंगे। प्याज का कलर डार्क ब्राउन नहीं करना है, एकदम लाइट ही रहने दें। इसके बाद इसमें ऐड करेंगे शिमला मिर्च और गाजर। जब ये सारी चीज़ें अच्छी तरह से फ्राई हो जाएंगी तब हम इसमें ऐड करेंगे मैरिनेट की हुई Soya Badi. Low to medium flame पर अच्छी तरह से सभी चीज़ों को फ्राई कर लेंगे।
चार पाँच मिनट के लिए ढककर छोड़ देंगे ताकि मसालों का टेस्ट Soya Badi में बहुत अच्छी तरह से आ जाए और अंदर तक अच्छी तरह से फ्राई हो सकें। लो फ्लेम पर रखे हुए चार से पाँच मिनट हो चुके हैं। ढक्कन हटाकर चेक कर लेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं मसालों ने ऑयल छोड़ दिया है। एक चम्मच बिरयानी मसाला ऐड करेंगे और सारी चीज़ों के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे चावल जो हमने पका कर रखे हैं। मसालों के साथ चावल धीरे धीरे मिक्स करेंगे ताकि चावल टूटे ना, क्योंकि ये पके हुए हैं। थोड़ा सा केवड़ा वाटर या गुलाब जल ऐड करेंगे। अगर आपके पास अवेलेबल हो तो ऐड करें, वरना आप स्किप भी कर सकते हैं। चावल में येलो कलर लाने के लिए हमने कलर यूज़ किया है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। आप चाहें तो कलर यूज़ करें, वरना स्किप भी कर सकते हैं। थोड़ी देर के लिए ढककर छोड़ देंगे लो फ्लेम पर ताकि सारी चीज़ें अच्छी तरह से पेनिट्रेट हो जाएं। ढक्कन हटाकर चेक करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं चावल एकदम अच्छी तरह से पक चुके हैं। हमारे चावल काफ़ी खिले खिले बनकर तैयार हुए हैं। pulao का कलर भी आप देख सकते हैं, देखने में काफ़ी खूबसूरत लग रहे हैं और खाने में भी बहुत टेस्टी बनकर तैयार होते हैं ये। एक बार आप ज़रूर ट्राई करके देखिएगा, बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होते हैं। बारीक कटा हुआ धनिया ऐड करेंगे और अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। Soya Badi ka pulao तैयार है। चलिए अब हम बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। यहाँ पर हमने बाउल में ट्रांसफ़र कर लिया है, आप देख सकते हैं दोस्तों। फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें प्लीज़। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you so much.